इसे मुक्तमंत्री हैं जिन्होंने जातिवाद, संपड़नाएबाद, पाकीवाद, आर शारी विचारधारा से उपर उठकर रामराज की संकल्पना को साकार करने के हिसाब से उन्होंने यहाँ पर काम करने का प्रयास किया सरकार की जो ऐदिपी जारही थी, ऐसा एक बाता मन बना जा रहा था कि अख्रीजन की कमी है, लोग अक्रीजन की इमर रहे है, ऐसा बाता मन बना जा रहा था, औरस्तमा कि जैसे बहुते समाजवादी पार्टी की सरकार में अमिड़कर गाव भी कासी होज़ा चलती थी इसी तरह बंड़ा होगी इमाहाज में उत्तर पर्देश के मुझे बचाओ साथियों इस तरह के 2017 से पहले की सकी थी अज साथियों कोई भी किसी मोटसाइकर चीनने वाला ने एक बार में लखने हो दो हजार संद्रा से पहले के कारे से खुस हैं कि माफियाओं के खिलाफ ऑप्रेशन की कारवाई ऐसे चलनी चहिए ना सभी लोग सहमत हैं सभी लोग भारती जंता पार्टी को विज़ई बना करके वेजेंगे कमल चुना चिन पर भारी बहुमत से विज़ई बना के वेजेंगे सभी लोग सहमत हैं आस्वस्त हो करके जाओ दस मार्च के बाद मैं अपने आपरेशन की तैयारी करो पुरी तैयारी के साथ तो पहला काम आपका क्या होगा पहले मत्तान फिर जल्पान पहला मत्तान सभी लोग सहमत हैं भारी संक्या में मत्तान करेंगे से बीजेपी को जिता करके वेजेंगे तो मैं अस्वस्त होता हूँ आप मेरे साथ बोलेंगे दोनों हत्वा करके भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत के नए उत्तर प्रदेश की नई कहानी हम सब के सामने प्रस्तुत करता है और इसलिए भाईो बेनो जब आज में फरुकाबाद चनपत के भोध्पर विधासा सीट में भोध्पुर और फरुकाबाद के आप सभी मताता भाईो बेनों से पील करने के लिए हाँ पर मैं आया हूँ मैं आप सबसे यह कहना चाहता हूँ कि 2017 के पहरे भी सरकार थी लेकिन उस सरकार की संकुचित दाएरे थे सोच संकुचित थी प्रदेश के अपराधी करण राजनीती का माफिया करण और विकास की योजनाओं में टकैती और गरीब के मों से निवाला च्छीनने का उनकी जो प्रविड़ी थी न केवल प्रदेश बलकि देश भी हैरान था परेशान था क्योंकि अंतवत्ता प्रदेश के विकास का प्रभाव देश पर पड़ता है देश के विकास की दर पर पड़ता है और आबादी की दिस्टे देश के सबसे बड़ी आबादी का राज्य जिस लचर विवस्ता के साथ कारे कर रहा था उसको देखते में नहीं लगता था कि कुछ कर पाएंगे और भायो बेनो इसलिए आज मैं आपके बीच आया हूँ आपसे कहने के लिए 2017 के पहले प्रदेश की कानून विवस्ता किसी से चुपी भी नहीं थी और भोजपूर ते इसके लिए बद्दाम हो चुका था भोजपूर में तो उस समय ये माना जाता था समाजवादी पार्टी की सरकार में माना जाता हूँ कि भोजपूर में समाजवादी पार्टी इसको इसलामाबाद बनाने के लिए उत्सुब दिखाई देती लेकिन आज मैं कह सकता हूँ इसलामाबाद बनाने का सपना देखने वाले लोग आज चारों खाने चित्न है अपने स्थित्व के लिए जूज रहा है हमारी सरकार ने सुरक्सा और कानून व्योस्ता का एक ऐसा मानक प्रस्तुत किया है कि सुरक्सा सब को देंगे तुष्टी कान किसी का नहीं करेंगे और कानून के साथ अगर खिलवार करने का कारे करेंगे तो कानून तो निप्टेगा ही निप्टेगा कानौन के बाद बुर्डोजर भी तयार रहता है आज परदेश की हर बेटी अपने तो सुरक्सित महसूस करती है आज परदेश में दंगे नहीं होते समाजवादी पार्टी की सरकार के समय साथ सो से भी दंगे होते लेकिन पांच वर्ष में भारती चंता पार्टी की डवल इंजन की सरकार के समय एक भी दंगा नहीं हुआ पहले दंगे होते थे कर्फ्यू लगता था बाजार बंदो होते थे ब्यापारी तरस्त रहता था कर्फ्यू खोता था ब्यापारियों पर बंबाजी होती थी तब भी ब्यापारी तरस्त रहता था आज भाईयों बेनों कर्फ्यू नहीं लगता बंबाजी भी नहीं होती आज तो कर्फ्यू की जगए कावड यात्रा ने ले लिया है हर हर भंदम के नारा लगाते वे कावड यातरी पुरे प्रदेश के अंदर चलता है कोई उनका बाल बांका नहीं कर सकता क्योंकि सिव के गण है भगवान सिव के रातनावे लीन है यह दद्लाया प्रदेश है आद्बिकास की योजना का लाव हर काव हर करीब हर किसान हर मौजवान हर मैला हर बच्चे और समाच के प्रदेश के को मिला है प्रदेश के अंदर अगर करोना प्रवंदन की ही में बात करो क्या इस प्रदेश के अंदर इस से पहले किस परकार की दर्वे उस्ता ब्याद्ट थी है किसी इसे चुपावा नहीं है भायो बेनो आद में आपसे कह सकता हूँ आद में इस बात को कह सकता हूँ फ्री में टेस्ट फ्री में उपचार फ्री में वैक्सीन कितने लोगों ने वैक्सीन ली है अभी नंदन आपका भायो बेनो ये फ्री में वैक्सीन आप देख सकते हैं करोना की थर्ड वेब में अमेरिका जैसी दुनिया की बड़ी ताकत पस्त है अमेरिका पुरी तरह बस्त है रूस भी परेसान है यूरोप में भी तबाई बचीवी है लेकिन भारत के अंदर प्रदान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में फ्री में वैक्सीन की स्रणिती ने हर वैक्ति के जीवन को बचाने का काम किया है जो लोग तुस परचार करते थे कि वैक्सीन भाजपा का वैक्सीन है मोदी का वैक्सीन है नहीं लगाएंगे अब तो मैं कह सकता हूँ उत्तर प्रदेश के अंदर सो फीस्टी लोगों ने पहरी डोज ले ली है और चत्तर फीस्टी लोगों ने तूसरी डोज भी ले ली है भाईो बेनो जो लोग वैक्सीन के खलाब तुस पर चार कर रहे थे आज उनको मोतोर जवाब देने किया हूँ सकता है कि अगर हमारी जान को इस मोधी वैक्सीन और भाजपा की वैक्सीन ने बचाया है तो फिर वोट की चोड के मात्यम से दुस परचार वा करने वालों को मोतोर जवाब भी देंगे क्या आप लोग सभी सहमत हैं? सभी लोग सहमत हैं और वयूबेनों फिरी मैं वैक्सीन को दिया ही दवनिंजन की सरकार है डवल डोज रासन का भी दिया गया है मैंने में कोगा रासन मिला है ना यह जो भोशपुर को और फरुकाबाद को पहले इस्लामाबाद बनाना चाहते थे क्या इन लोगों ने कभी बिजली थी? सभागी सरकार में बिजली आती थी? इन्हों ने तो इस छेतर को डार्क जॉन बना दिया था डार्क जॉन अंधेरे में रहने के आती थे और कहावत भी है ना चांद ने रात चोरों को अच्छी नहीं लगती झाल